प्रिय दर्शकों, एक बार फिर से हम Satya Vachan कार्यक्रम में आपका हार्दिक स्वागत करते हैं। इस कार्यक्रम में आपका होना एक दुर्घटना नहीं है, अर्थात आप गलती से नहीं हैं, आप परमेश्वर की योजना के अनुसार इस कार्यक्रम में हैं। हम इस कार्यक्रम में हमारे बनाने वाले परमेश्वर के उद्देश्यों को सीख रहे हैं कि वह मेरे और आपके जीवन से क्या चाहते हैं। बाइबल परमेश्वर का सत्य वचन है। जगत के अंतिम समय में वह इसी के माध्यम से बातें करता है, अर्थात बाइबल के द्वारा। बाइबल की गिनती नामक पुस्तक से आज एक ऐसी बात को हम देखेंगे जो असामान्य है। परमेश्वर कभी-कभी हमें समझाने के लिए असामान्य चीजों से अपनी बातों को प्रकट करते हैं। तो चलिए हम आज के कार्यक्रम में इस बात को जानने का प्रयास करें कि ऐसी कौन सी बात है जो कि परमेश्वर आज हमें सिखाना चाहते हैं। और मित्रों, यदि आज का कार्यक्रम आपको अच्छा लगता है तो कृपया हमें एक मिस कॉल करने के द्वारा इस बात को सूचित करें।
विषय बिलाम का भूल और ईश्वर की धार्मिकता की अज्ञानता। मित्रों, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण दृश्य है। बिलाम अब बालाक मोआब के राजा के पास आता है। बालाक बिलाम को लेकर पहाड़ की चोटी पर जाता है, जहाँ से वह नीचे इस्राएली शिविर में दृष्टि डालता है। और सच बात तो यह थी कि बालाक बिलाम की किसी भी भविष्यवाणी से संतुष्ट नहीं था। अतः वह शिविर के चारों ओर की चारों विभिन्न पर्वतों की चोटियों तक उसे ले जाता है। आइए अब हम देखें पहली भविष्यवाणी। बालाक बिलाम को बाल देवता के ऊँचे स्थानों पर ले गया। वहाँ उन्होंने होम बलि भी चढ़ाई और प्रभु ने बिलाम के मुख से निम्न शब्द कहलवाए। गिनती तेईस अध्याय के सात से बारह पद में। तब बिलाम ने अपनी गूढ़ बात आरंभ की और कहने लगा, बालाक ने मुझे आराम से, अर्थात मोआब के राजा ने मुझे पूरब के पहाड़ों से बुलवा भेजा। आ, मेरे लिए याकूब को शाप दे, आ, इसराइल को धमकी दे। परंतु जिन्हें परमेश्वर ने शाप नहीं दिया उन्हें मैं क्यों शाप दूँ, और जिन्हें यहोवा ने धमकी नहीं दी उन्हें मैं कैसे धमकी दूँ? चट्टानों की चोटी पर से वे मुझे दिखाई पड़ते हैं, पहाड़ियों पर से मैं उनको देखता हूँ। वह ऐसी जाति है जो अकेली बसी रहेगी और अन्य जातियों से अलग गिनी जाएगी। याकूब के धूली के किनके को कौन गिन सकता है, या इसराइल के चौथाई की गिनती कौन ले सकता है? सौभाग्य यदि मेरी मृत्यु धर्मियों की सी और मेरा अंत भी उन्हीं के समान हो। तब बालाक ने बिलाम से कहा, तूने मुझसे क्या किया है? मैंने तुझे अपने शत्रुओं को शाप देने को बुलवाया था, परंतु तूने उन्हें आशीष ही आशीष दी है। उसने कहा, जो बात यहोवा ने मुझे सिखलाई, क्या मुझे उसी को सावधानी से बोलना न चाहिए? यहाँ इस्राएली लोगों से संबंधित पहली विशेष भविष्यवाणी का उल्लेख है। यह वह कुछ भी नहीं था जो बालाक उसके मुंह से सुनना चाहता था। वह उसकी नबूवत से संतुष्ट नहीं था, इसलिए दूसरे पर्वत की चोटी पर ले गया कि वह उन घाटी को देख सके जहां इस्राएली लोग डेरा डाले थे। दूसरी भविष्यवाणी, बालाक बिलाम को सोपिन नामक मैदान में पिसगा के सिरे पर ले गया और परमेश्वर ने पुनः बिलाम के मुख में अपने वचन डाले। गिनती तेईस उसके अठारह से चौबीस में लिखा है, तब बिलाम ने अपनी गुड़ बात आरंभ की और कहने लगा, हे बालाक, मन लगा कर सुन, हे सिपोर के पुत्र, मेरी बात पर कान लगा। ईश्वर मनुष्य नहीं कि झूठ बोले, और न वह आदमी है कि अपनी इच्छा बदले। क्या जो कुछ उसने कहा उसे न करे? क्या वह वचन देकर उसे पूरा न करे? देख, आशीर्वाद ही देने की आज्ञा मैंने पाई है, वह आशीष दे चुका है और मैं उसे नहीं पलट सकता। उसने याकूब में अनर्थ नहीं पाया और न इस्राएल में अन्याय देखा है। उसका परमेश्वर यहोवा उसके संग है और उनमें राजा की सी ललकार होती है। उनको मिस्र में से ईश्वर ही निकाले लिए आ रहा है। वह तो बनेले सांड के समान बल रखता है। निश्चय कोई मंत्र याकूब पर नहीं चल सकता और इसराइल पर भावी कहना कोई अर्थ नहीं रखता। परंतु याकूब और इसराइल के विषय में अब यह कहा जाएगा कि ईश्वर ने क्या ही विचित्र काम किया है। सुन, वह दल सिंहनी के समान उठेगा और सिंह के समान खड़ा होगा। वह जब तक अहेर को ना खा ले और मारे हुओं के लहू को ना पी ले, तब तक न लौटेगा। मित्रों, इसराइल को श्राप देने की अपेक्षा वहां वह वास्तव में फिर से उन्हें आशीर्वाद देता है। परमेश्वर इस बात को दृढ़ करता है कि बिलाम इसराइलियों को श्रापित न करे या न कहे। आइए आगे देखें बिलाम की भूल। अब हम देखते हैं कि बिलाम क्या करता है। वह अपनी बुद्धि व तर्क वितर्क से इस नतीजे पर पहुंचता है कि परमेश्वर को इसराइल की भर्त्सना करनी चाहिए। शिविर में बुराइयां पनप रही थी, पाप दिखाई पड़ता था, वे असफल ठहरे थे। हमने कांसे के सर्प की घटना में देखा कि उन्होंने अपने पाप स्वीकार किए थे, अर्थात वे पापी थे। अतः बिलाम अपने स्वाभाविक निष्कर्ष पर पहुंचा कि उनके पाप के कारण परमेश्वर को इसराइल को दंड देना चाहिए। मित्रों, स्वाभाविक तौर पर मनुष्य सदैव सोचेगा कि इसराइल को पाप का दंड अवश्य मिलना चाहिए।
और परमेश्वर को व्यक्तिगत रीति से भी पापी को दंड देना चाहिए। कई बार मैंने लोगों से यह प्रश्न पूछते सुना कि कैसे परमेश्वर दाऊद को अपना मनपसंद व्यक्ति कहता है। अच्छा, तो मानवीय धार्मिकता से अच्छी ऊंची धार्मिकता है जो यीशु मसीह की धार्मिकता है। रोमियो आठ इकतीस से चौंतीस पद में हम पढ़ते हैं। अतः हम इन बातों के विषय में क्या कहें? यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारा विरोधी कौन हो सकता है, जिसने अपने निज पुत्र को भी न रख छोड़ा, परंतु उसे हम सब के लिए दे दिया। वह उसके साथ हमें और सब कुछ क्यों न देगा? परमेश्वर के चुने हुओं पर दोष कौन लगाएगा? परमेश्वर ही है जो उनको धर्मी ठहराने वाला है। फिर कौन है जो दंड की आज्ञा देगा? मसीह ही है जो मर गया वरन मुर्दों में से जी भी उठा और परमेश्वर के दाहिनी ओर है और हमारे लिए निवेदन भी करता है। परमेश्वर पापी को दंड नहीं देता, क्योंकि यीशु मसीह में उसे पहले से ही दंड मिल चुका है। संसार इसे नहीं समझता। बूढ़ा बिलाम भी इस बात को नहीं समझा। उसने सोचा कि परमेश्वर को इसराइल को दंड अवश्य देना चाहिए। उसने हिसाब लगाया कि यदि परमेश्वर इसराइल का न्याय करेगा तो उसे राजा बालाक की ओर से पुरस्कार भी प्राप्त होगा। उसने सोचा कि परमेश्वर इसराइल का न्याय करेगा, इसके फलस्वरूप वह अधिक प्रतिफल पाने की अनुमति भी पाएगा। बिलाम परमेश्वर की धार्मिकता को नहीं समझ सका। उसके सोचने में भी नहीं आया कि एक विश्वासी पापी उन इसराइलियों के समान है जो परमेश्वर के न्याय और दंड के अधीन है। जब विश्वासी पाप करता है तब वह परमेश्वर के अनुशासन वाले हाथ के नीचे है, न कि परमेश्वर के क्रोध के अधीन। बालाक पुनः संतुष्ट नहीं है। वह बिलाम को सोर की चोटी पर ले जाता है, जहां से इसराइल के दूसरे दृश्य को दिखा सके। यहाँ पर अध्याय तेईस समाप्त होता है और अब हम अपने अध्ययन को अध्याय चौबीस से बनाए रखेंगे। इसका विषय है बिलाम का सिद्धांत, मोआबी व्यभिचार, मूर्ति पूजा में उनकी चाहत। यहाँ पर पिछले अध्याय से लगातार बिलाम की कहानी जारी है। आइए अब हम देखते हैं तीसरी नबूवत को। गिनती चौबीस एक और दो पद में लिखा है, यह देखकर कि यहोवा इसराइल को आशीष ही दिलाना चाहता है, बिलाम पहले के समान शकुन देखने को न गया, परंतु अपना मुंह जंगल की ओर कर लिया। और बिलाम ने आंखें उठाई और इस्राएलियों को अपने गोत्र गोत्र के अनुसार बसे हुए देखा और परमेश्वर का आत्मा उस पर उतरा। यहाँ की कुछ बातें आश्चर्यचकित करने वाली हैं। परमेश्वर का आत्मा इस मनुष्य पर उतरा, उसकी इन निम्न भविष्यवाणी को हम सुनते हैं।
गिनती चौबीस तीन से नौ पद में। तब उसने अपनी गुड़ बात आरंभ की और कहने लगा, बोर के पुत्र बिलाम की यह वाणी है, जिस पुरुष की आँखें बंद थी उसी की यह वाणी है। ईश्वर के वचनों का सुनने वाला जो दंडवत में पड़ा हुआ खुली हुई आँखों से सर्वशक्तिमान का दर्शन पाता है, उसी की यह वाणी है कि हे याकूब तेरे डेरे और हे इस्राएल तेरे निवास स्थान क्या ही मन भावने हैं। वे तो घाटियों के समान और नदी के तट की वाटिकाओं के समान ऐसे फैले हुए हैं जैसे कि यहोवा के लगाए हुए अगर के वृक्ष और जल के निकट के देवदार, और उसके घड़ों से जल उमड़ा करेगा और उसका बीज बहुत से जल भरे खेतों में पड़ेगा, और उसका राजा अगाग से भी महान होगा और उसका राज्य बढ़ता ही जाएगा। उसको मिस्र में से परमेश्वर ही निकाले लिए आ रहा है। वह तो बनैले सांड के समान बल रखता है। जाति जाति के लोग जो उसके द्रोही हैं उनको वह खा जाएगा और उनकी हड्डियों को टुकड़े टुकड़े करेगा और अपने तीरों से उनको बेधेगा। वह दबका बैठा है, वह सिंह या सिंहनी के समान लेट गया है। अब उसको कौन छेड़े? जो कोई तुझे आशीर्वाद दे वह आशीष पाए, और जो कोई तुझे शाप दे वह शापित हो। इस्राएली शिविर में पाप था, परंतु परमेश्वर उससे निपटा। उसे कांसे के सर्प की स्थापना करनी पड़ी, तब क्षमा हुए। बाहर से किसी को अनुमति नहीं थी कि उन पर दोष लगाए। सब कुछ जो बिलाम कर सकता था कि उनकी प्रशंसा करे तथा उन्हें आशीर्वाद दे। इसी प्रकार शैतान परमेश्वर के चुने हुओं पर दोष नहीं लगा सकता। रोमियो के पत्री आठ तैंतीस और चौंतीस में लिखा है, परमेश्वर के चुने हुओं पर दोष कौन लगाएगा? परमेश्वर ही है जो उनको धर्मी ठहराने वाला है। फिर कौन है जो दंड की आज्ञा देगा? मसीह ही है जो मर गया वरन मुर्दों में से जी भी उठा और परमेश्वर की दाहिनी ओर है और हमारे लिए निवेदन भी करता है। इन बातों के लिए हम क्या कहें? मेरे पास तो कुछ कहने को बचा ही नहीं, सिर्फ हालेलुया के। यदि परमेश्वर हमारी ओर है तो हमारे विरोध में कौन होगा? परमेश्वर के चुने हुओं के विरोध में कौन दोष लगाएगा? कोई भी नहीं, क्योंकि परमेश्वर ने उन्हें धर्मी ठहराया है। गिनती चौबीस अध्याय के दस से चौदह पद में लिखा है, तब बालाक का कोप बिलाम पर भड़क उठा और उसने हाथ पर हाथ पटक कर बिलाम से कहा, मैंने तुझे अपने शत्रुओं को शाप देने के लिए बुलवाया, परंतु तूने तीन बार उन्हें आशीर्वाद ही आशीर्वाद दिया है, इसलिए अब तू अपने स्थान पर भाग जा। मैंने तो सोचा था कि तेरी बड़ी प्रतिष्ठा करूंगा, परंतु अब यहोवा ने तुझे प्रतिष्ठा पाने से रोक रखा है। बिलाम ने बालाक से कहा, जो दूत तूने मेरे पास भेजे थे, क्या मैंने उनसे भी न कहा था कि चाहे बालाक अपने घर को सोने चांदी से भरकर मुझे दे, तो भी मैं यहोवा की आज्ञा तोड़कर अपने मन से न तो भला कर सकता हूँ और न बुरा। जो कुछ यहोवा कहेगा वही मैं कहूँगा। अब सुन, मैं अपने लोगों के पास लौटकर जाता हूँ, परंतु पहले मैं तुझे चिता देता हूँ कि अंत के दिनों में वे लोग तेरी प्रजा से क्या-क्या करेंगे। निसंदेह ही बालाक गुस्सा हुआ, पर बिलाम ने उसे स्मरण दिलाया कि वह परमेश्वर की आज्ञा से परे कुछ भी भविष्यवाणी नहीं कर सकता। मित्रों, आज के अध्याय के द्वारा एक बात तो स्पष्ट हो जाती है कि परमेश्वर के विश्वासियों को कोई दोष व श्राप नहीं दे सकता है, जिस प्रकार से उसने हमें इस्राएलियों के जीवन के द्वारा बता दिया है, क्योंकि विश्वासियों को परमेश्वर ने धर्मी ठहराया है। आज मुझे और आपको देखना है कि कहीं हम भी बिलाम की तरह लालची मसीही तो नहीं हैं, जो सोने चांदी व कपड़े के कारण परमेश्वर की दी हुई बातों को भूल गया। मैं नहीं जानता कि आप किस बात में कमजोर हैं, लेकिन परमेश्वर जानते हैं। तो क्यों ना आप आज परमेश्वर के पास आएं और अपनी कमजोरी को बता दें, ताकि आप मृत्यु से बच जाएं। निर्णय आपको लेना है कि आप क्या चाहते हैं। आगे देखते हैं बिलाम का चौथा आशीर्वचन, गिनती चौबीस, पंद्रह और सोलह पद में। फिर वह अपनी गुड़ बात आरंभ करके कहने लगा, बोर के पुत्र बिलाम की यह वाणी है, जिस पुरुष की आंखें बंद थी उसी की यह वाणी है। ईश्वर के वचनों का सुनने वाला और परम प्रधान के ज्ञान का जानने वाला, जो दंडवत में पड़ा हुआ खुली हुई आंखों से सर्वशक्तिमान का दर्शन पाता है, उसी की यह वाणी है। इसे ध्यान से पढ़िए, यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण भविष्यवाणी है और इसे हम अक्सर क्रिसमस में सुनते हैं। गिनती की पुस्तक चौबीस सत्रह से उन्नीस पद। मैं उसको देखूंगा तो सही, परंतु अभी नहीं। मैं उसको निहारूंगा तो सही, परंतु समीप होके नहीं। याकूब में से एक तारा उदय होगा और इस्राएल में से एक राजदंड उठेगा।
जो मोआब की सीमाओं को चूर कर देगा और सब दंगा करने वालों को गिरा देगा। तब एदोम और सेईर भी जो उसके शत्रु हैं, दोनों उसके वश में पड़ेंगे और इस्राएल वीरता दिखाता जाएगा। और याकूब ही में से एक अधिपति आएगा जो प्रभुता करेगा और नगर में से बचे हुओं का भी सत्यानाश करेगा। क्या आपने कभी आश्चर्य के कारण रुक कर यह सोचा, ज्योतिषियों ने तारे की ओर कैसे देखना सीखा? उन्होंने एक तारे का इसराइल में जन्मे राजा से संबंध को जोड़ा। वे क्यों इतने लंबे सफर को आरंभ करेंगे? इस भविष्यवाणी के लगभग 1500 वर्ष के पश्चात हमने पूर्व देश से ज्योतिषियों के एक समूह को आते देखा। बिलाम की यह भविष्यवाणी स्पष्टता संजोए रखी थी, क्योंकि बिलाम पूर्व का एक प्रसिद्ध नबी समझा गया है और ज्योतिषी लोग इस भविष्यवाणी के बारे में जानते थे। जब उन्होंने एक विशिष्ट तारे को देखा तो वही स्मरण किया जो बिलाम ने कहा, याकूब में से एक तारे का उदय होगा, इसराइल में से एक राजदंड उठेगा। जब ये ज्योतिषी यरूशलेम पहुंचे तो उनका प्रश्न था, यहूदियों का राजा जिसका जन्म हुआ है कहाँ है? क्योंकि हमने पूर्व में उसका तारा देखा है और उसको दंडवत करने आए हैं। मत्ती दो अध्याय के दो पद में हम इसे पाते हैं। जब धर्मशास्त्र में हम दानियल की भविष्यवाणी को जोड़ते हैं तो लगभग यही समय होगा जब मसीहा पैदा होगा। इसके साथ ही यरूशलेम में ज्योतिषियों का आना बहुत अधिक समझ में आता है। सबसे आश्चर्यजनक बात तो यह है कि इस्राएली लोग जिनके पास पुराना नियम मसीह के आगमन की सभी भविष्यवाणियों के साथ मौजूद था, वे मसीह यीशु के आगमन के विषय में बिल्कुल निश्चिंत थे। केवल एक छोटा झुंड हन्ना और शिमोन इसके अपवाद थे। जब ज्योतिषियों का यह समूह यरूशलेम में इकट्ठा हुआ तो सारा नगर हेरोद राजा सहित घबरा गए। उनके आने से बड़े दिन की कहानी में चार चांद और लग जाते हैं। और सबसे अधिक रोचक बात तो यह है कि इसका संबंध बूढ़े दुष्ट बिलाम से है। अब बिलाम इसराइल के चारों ओर के राष्ट्रों से संबंधित भविष्यवाणी करता है। गिनती चौबीस, बीस से चौबीस पद। फिर उसने अमालेक पर दृष्टि करके अपनी गुण बात आरंभ की और कहने लगा, अमालेक अन्य जातियों में श्रेष्ठ तो था, परंतु उसका अंत विनाश ही है। फिर उसने केनियों पर दृष्टि करके अपनी गुण बात आरंभ की और कहने लगा, तेरा निवास स्थान अति दृढ़ तो है और तेरा बसेरा चट्टान पर तो है, तो भी केन उजड़ जाएगा और अंत में अश्शूर तुझे बंदी बनाकर ले आएगा।
फिर उसने अपनी गुड़ बात आरंभ की और कहने लगा, हाय, जब ईश्वर यह करेगा तब कौन जीवित बचेगा? तो भी कित्तियों के पास से जहाज वाले आकर अश्शूर को और एबेर को भी दुख देंगे और अंत में उसका भी विनाश हो जाएगा। मित्रों, निश्चित ही उसने राजा बालाक को उसकी भविष्यवाणियों से संतुष्ट नहीं किया। गिनती 24 के 25 पद में लिखा है, तब बिलाम चल दिया और अपने स्थान पर लौट गया और बालाक ने भी अपना मार्ग लिया। बिलाम के विषय में यह एक अजीब वक्तव्य है। वह उठा और अपने स्थान को लौट गया। धर्मशास्त्र में केवल एक और व्यक्ति है जिसके विषय में प्रेरितों के काम एक पच्चीस में कहा गया कि वह उसकी जगह पर चला गया। वह यहूदा था। धर्मशास्त्र उसके बारे में आगे और कुछ भी नहीं कहता। हम गिनती इकतीस उसके आठ पद में पढ़ते हैं कि बिलाम मिद्यान के राजा के साथ युद्ध करते मर गया। बिलाम जो बोअर का पुत्र था, तलवार से घात किया गया और यहूदा उसके स्थान पर पहुँच गया।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
प्रिय मित्रों, आज हमने एक असाधारण वृत्तांत का अध्ययन किया। प्रकट है कि हम परमेश्वर के विरुद्ध अपने स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए कार्य नहीं कर सकते। कई बार हम ऐसे वचनों को ढूंढते हैं जो हमारे स्वार्थ को पूरा करने में हमें मदद करे और संदर्भों से बाहर व्याख्या कर अपनी लालच या स्वार्थ को पूरा करते हैं। परमेश्वर ने स्पष्ट कहा है कि इस्राएल आशीष का भागी हो चुका है, शाप का नहीं। लेकिन फिर भी अपनी लालच के कारण बिलाम एक मौके पर आशा करता है कि परमेश्वर की बातों को बदल दे, अर्थात उसकी आज्ञा का पालन ना करे। परमेश्वर सिर्फ पश्चातापी पापी का दंड टाल सकते हैं, इसलिए हम सब परमेश्वर के वचन का उपयोग अपने स्वार्थ को सिद्ध करने के लिए नहीं, परंतु उसकी इच्छा को जानने और मानने के लिए करें। परमेश्वर आप सबको आशीष दे। आइए हम यह प्रण करें और एक प्रतिज्ञा करें कि हम परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार ही अपना जीवन व्यतीत करेंगे। परमेश्वर आप सबों को आशीष दे।